लाली टामाटर की सब्जी, चत्मी, आपने बहुत खाय लेकर आज उपन बनाएंगे फरे टामाटर की भरवा सब्जी उपनाने के लिए अपने कोई जादा सामाननी चाहिए, ना ही जादा टाइम लगता है इसे बनाने के लिए अपने को सामने चाहिए यह 20 गरम हरे टमाटर और अध्रक लेशन का पेस्ट कोटी हुई हरी मिर्ची एक टेबल स्पून सौप एक टेबल स्पून जीरा चुटकी वर हल्दी चुटकी एक चुटकी लाल मिर्ची एक चुटकी धनिया और नमक स्वादम साथ और भरने के लिए इसमें बेचाँ अब इ इसमें ऑईल डाला ऑईल गरम होने के बाद में इसमें जीरा डालेंगे जीरे के बाद दालेंगे सौप सौप कि बाद दालेंगे लेचाना रप के लुट कर पेस्ट यह चितर फ्रैंगर लोजी ताजी की लोग बारेंगे तो अखें एक पूटिए और अबाद नाल दाने हरी मेर्ची कुटी होई अब अब टो अब आइए और फ्राइए ने आइए देशन कि अपेशन दिने आपके दिनना है कि यह देखें कि लिए शाड़ोरा लेक्षन अतरा कॉनारी में चीन बहुत बहुत इच्छी कुछ को आ रहे है अपना पेशन ही दिरे दिरे बहुंगा स्टार्ट हो गया है अब इसमें डालेंगे हल्दी मिर्ची और दहिंगा और जो नमक निकलते हैं स्वादे मुष्ण नमक अपने पर डाल सकते हैं को लेना है कितना आप खाते हैं तेज या जलता हुआ है कि देगे बेशन गोल्डन कलर का हुग गया है यह इसन भरने के लिए रेडी है देगे इसकी खुष्ण बहुत स्वांदी जिए बहुत अच्छी खुष्ण वादी इसके अभी बेशन को ठंडा करने के लिए अपने क्लेट में निकाल लेंगे जैब यह थंडा हुगा इसकी बाइद अपनेशन नहीं अभी बेशन में खंडा होगा तक टमाटर क्या पहले से ही दो करके रख लिए अब इस टमाटर को इस तरह से काटना है इस तरह से काट के रखना है दो है है हुआ है है तो अट माटर को ऐसे कष़ा मसाला आसानी से भरा हो जाए नहीं तो अलका हलका से कट लगाँने तो मसाला भहरा नहीं पैनों इसमें इस तरह से थोड़ा अंदर तक कट लगाना है यह देखिया है अगर हलका सा कट लेगा तो मसाल अंदर नहीं भरा उपाएगा बेशन वरने के लिए इसमें थोड़ा लंबे कट्चिए अपना बेशन थंडा हो चुका है इसमें अपन चाहे तो हाथ से भर लो या फिर इसको चमस्च भी भर सकते हैं यह देखिए इस तरह से अब देखिए अपने यह टमाटर बरके तयार हो चुकिए हैं अब इसको फ्राइए करने के लिए देश अपना ओंके लिए इसमें पुड़ा सा ओईल डालें और ज्यादा नहीं डालना इसमें यह देखिया है जारा हरा है जा जाने के बाद इसमें टमाटर डालेंगे घप हिसे इतप्साथ शिए डालें। आ कि अपना बैशन निकलेना इसमें टमाटर का पानी है तो इसकी कारण बेशन गील हो जागा तो भी बाहर निकलेगा नहीं और इसमें इस बेशन में अम्चुर्म लाने ही जो तो नहीं क्योंकि टमाटर पहले सी खट्टे होते हैं अब कर देंगे तो श्कलेट साथी जो पूर्बगर चलाना नहीं है चलिए अब फूल कर देखें ने यहां टमाटर के जिए कितना पतीन है अब कर देखें अब कर देखें इस अमीनी तीछे गोल्डन होने लगें ही जी तिया अब को दी रेखें आके पलत देखें अब अब उसका शुच्छा बाहर ना निकले अब इनमें 10 मिन टोल लगें इसका बेशन बाहर बिलकुल इंकले क्योंकि अंदर टमाटर में पहले सी पानी होता है तो सारा पानी इसमें एप्चप हो जाता है इससे फिर बंद कर देंगे वां पार्षमेट के लिए फिर खूल के देखेंगे यह अब देखेंगे अब इनकी क्या स्थिक्तिय ओस्याओ कर दो कि वांनी ऑपनी आप पत्मेगी वाले आप है का दृह आत कि यह देखे टेमाटर कितने सुन्दर दिख रहे हैं तो खुश्बू भी काफी अच्छे आ रहे हैं अब इसे हम थोड़ा सा और पक्त में देटें कि यह थोड़ी से भी हल्का सा कच्छा लग रहे हैं पांट मिलवा फ्री स्कोर्न का में लिए आए ऐसे बन देखते हैं तो में अश्बू देखे हैं तो इन टमाटर को चैजिकते भी रहे हैं ने बद्छे आए रहे हैं हुआ है मैं देखे नहीं पांट िटास नीविवा निकालकर रहे लेती हैं कर दो लोग सालो बेल कर लेखो है तो यह जो चुछ आंगा गव्लाट को यह देखें टमॉंटर को देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं उतनी ही इनकी खुश्फूब अच्छे कि अधिस को किसी गेश्ट के सामने देवन शर्व करते हैं इसको सजाने के लिए इसमें हरी मिलची भी रख सकते हैं कि हरी मिलची साथ में खाने टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस देखिए अब आप के लिए भर्मा टमाटर क्यार है तो सवादेश